स्टूडेंट्स, क्लास सेवन के हिस्ट्री के चैप्टर नंबर सिक्स में आपका स्वागत है। इसमें हम पढ़ेंगे कुछ इम्पॉर्टेंट सिटीज़ के बारे में, हिस्टोरिकल सिटीज़ के बारे में। तो इसमें शुरुआत हो रही है कि what would a traveller visiting a medieval town expect to find. यदि कोई ट्रैवलर मेडिवल टाइम पे घूमने आता तो उसको क्या मिलता है हमारे देश में। This would depend on what kind of town it is. ये इस क्वेश्चन का आंसर इस प्रकार से होता है कि उस समय में किस तरह के टाउन होते, जैसे एक टेंपल टाउन हुआ करते थे, एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर हुआ करते थे, कमर्शियल टाउन हुआ करते थे या port town. To name just some possibilities, in many fact many town combine several functions. अब कई टाउन में तो कई तरह के फंक्शन होते थे, जैसे वो एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर भी हुआ करते थे, टेंपल टाउन भी हुआ करते थे और कमर्शियल एक्टिविटीज़ के भी सेंटर हुआ करते थे। तो यदि आप इस मैप में देखें तो इस समय में क्या है, उस समय में मेडिवल टाइम में जो भी बहुत इम्पोर्टेंट सिटीज़ थी उनके नाम यहाँ पर दिए गए हैं। तो इन्हीं सिटीज़ के बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहला एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर हुआ करते थे, जैसे हम तंजावुर जो चोल राजाओं की कैपिटल थी, यदि हम उसकी बात करें तंजावुर की, तो थाउजेंड ईयर एगो की बात है कि जो उस समय में वहाँ पर चोल राजा ने जो तंजावुर को अपनी राजधानी बनाई थी, तो वहाँ पर कावेरी नदी बहा करती थी और वहाँ राजराजेश्वरा टेम्पल जो था वो किंग राजराज चोला ने बनवाया था, ठीक है। और उस टेम्पल में क्या था कि मंडप थे और पवेलियन थे। किंग जो थे वो होल्ड करते थे कोर्ट, मतलब कोर्ट यहाँ पर लगाया करते थे, कई बार राज दरबार मंडप पर लगाया करते थे और वहाँ पर अपने सबॉर्डिनेट्स को ऑर्डर दिया करते थे। वहाँ पर आर्मी के बैरक्स भी हुआ करते थे टेम्पल्स में और टेम्पल्स टाउन में। तो ये जो टाउन थे, जैसे तंजावुर जो टाउन था, इस तरह के टाउन जो थे बस्लिंग विथ मार्केट थे, मतलब वहाँ बहुत सारी चीज़ें बिकने आती थी, जैसे grain, spices, cloth, jewellery. Water supply जो थी वो वेल और टैंक से होती थी, ये इम्पोर्टेंट चीज़ ध्यान रखना है। फिर जो अलग तरह के वहाँ पर कारीगर हुआ करते थे, जैसे वीवर हुआ करते थे, वो कपड़े बुना करते थे, फ्लैग भगवान के लिए कपड़े बनाते थे और मंदिर के लिए फ्लैग बनाया करते थे। और दूसरी ओर कुछ स्कल्पचर थे, स्कल्पचर मतलब जो मूर्तियाँ बनाया करते थे, आइडोल बनाया करते थे, बैल बनाया करते थे। तो इस तरह से क्या था, टेम्पल टाउन बहुत सारी एक्टिविटीज़ से रिलेटेड हुआ करता था। तंजावुर टेम्पल टाउन का भी एग्जाम्पल है। टेम्पल टाउन का मतलब होता है कि बहुत इम्पॉर्टेंट पैटर्न ऑफ अर्बनाइजेशन, क्योंकि उस ज़माने में जैसे आज आप देखते होंगे कई ऐसी फेमस जगह हैं, कई ऐसे फेमस टेम्पल हैं जहाँ बहुत ज़्यादा बहुत घना बसा हुआ शहर है। तो उस समय में भी ये हुआ करता था, अर्बनाइजेशन का पैटर्न वहाँ मिलता था, क्योंकि ये इकोनॉमी और सोसाइटी के सेंट्रल हुआ करते थे टेंपल। रूलर्स जो थे वो टेंपल बनाया करते थे अपने डिवोशन को दिखाने के लिए, और वो टेम्पल्स को ग्रांट ऑफ लैंड और मनी दिया करते थे। फिर फीड करते थे पिलग्रिम्स को, पिलग्रिम्स मतलब होता है तीर्थयात्री, और प्रिस्ट को जो पुजारी थे, और कई सेलिब्रेट करते थे कई फेस्टिवल। पिलग्रिम्स भी जो टेंपल में आते थे वो डोनेशन देते थे, और टेंपल जो अथॉरिटी हुआ करती थी वो इस वेल्थ को ट्रेड और बैंकिंग के लिए दूसरे फाइनेंस के रूप में यूज़ किया करती थी। तो बहुत सारे प्रिस्ट वर्कर, आर्टिजन, ट्रेडर ये सब सेटल होने लगे टेंपल के पास, ताकि वो कैटर कर सकें, कैटर कर सकें मतलब दे सकें need of those of pilgrims की, जो भी तीर्थयात्री आ रहे हैं उनकी उनकी जो आवश्यकताएं हैं उनको पूरी कर सकें। तो इस तरह से टेम्पल टाउन ग्रो हुए। तो यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि टेम्पल टाउन कैसे ग्रो हुए, तो आप ये वाला एग्जाम्पल लिख सकते हैं। फिर टाउन इमर्ज अराउंड टेम्पल, जैसे कि जो भी टाउन इस तरह के हैं जो टेंपल के आजू बाजू है उनमें एग्जाम्पल हैं, जैसे विदिशा है मध्य प्रदेश का, सोमनाथ है गुजरात, कांचीपुरम मदुरई है तमिलनाडु में, तिरुपति आपने सुना ही होगा नाम आंध्र प्रदेश में। तो ये सब जो है ये टेम्पल टाउन के एग्जाम्पल हैं। कुछ पिलग्रिम सेंटर्स भी हैं, जैसे वृंदावन उत्तर प्रदेश में है, और अजमेर राजस्थान में है, तिरुवन्नमलई तमिलनाडु में है, ठीक है। तो ये सब जो है, जैसे अजमेर राजस्थान का बहुत फेमस है, वो चौहान किंग की राजधानी हुआ करता था, और वहाँ पर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, ठीक है ना। और वहीं पर पास में एक पुष्कर लेक है, तो जिससे बहुत सारे पिलग्रिम्स, हिंदू पिलग्रिम्स वहाँ जाते हैं। तो इस प्रकार से जो है, जो पिलग्रिम सेंटर थे वो भी धीरे धीरे बहुत फेमस होते चले गए। फिर network of small town, eight century के ऑनवर्ड जो सब कॉन्टिनेंट था, हमारा देश था, उसमें बहुत सारे स्मॉल टाउन होने लगे, और ये सारे स्मॉल टाउन विलेजेस से बने रहे होंगे। उनमें एक म, मतलब मंडा पिका हुआ करती थी, मंड जिसको मंडी कहा जाता था, जिसमें विलेजर्स सामान बेचने आते थे, और हाट बाज़ार हुआ करती थी, कई तरह के आर्टिज़न उसमें आते थे। तो इस तरह से धीरे धीरे क्या हुआ, छोटे छोटे स्मॉल टाउन डेवलप होने लगे, और जो ट्रेडर इन टाउन में रहते थे या जो दूसरे टाउन से आते थे, तो ये लोकल आर्टिकल मतलब जो उनके जगह, उनके शहरों में फ़ेमस थे, वो आर्टिकल को वो बेचा करते थे। और अलग अलग जगहों से वो चीज़ें ला करके बेचा करते थे, जैसे नमक, कैम्फर, सैफरॉन, बीटल नट, ये सब चीज़ें बेची जाती थी। सिटी मार्केट जो था, जैसे सामंत लोग जो थे और ज़मींदार जो थे, वो क्या करते थे, टाउन के आसपास फोर्टिफाइड प्लेस बना देते थे। वो लोग टैक्स लगाया करते थे इन सभी traders पर, आर्टिजन पर और आर्टिकल ऑफ़ ट्रेड पर। और कभी-कभी डोनेट कर देते थे right to collect these taxes to local temple. और कई बार क्या होता था, टेंपल को ही टैक्स वसूल करने का वो अधिकार दे देते थे। तो इस तरह से क्या है कि कई जो रिकॉर्ड मिलते हैं जिसमें ये पता चलता है कि सामंत लोग टेंपल को ही ये अधिकार दे देते थे। फिर traders बिग एंड स्मॉल, कुछ जो traders थे बहुत जैसे छोटे थे, जैसे बंजारा लोग थे और हॉर्स traders थे, तो ये सब जो थे कारवां के रूप में चलते थे, बड़े-बड़े कारवां लेकर के चलते थे। कारवां का मतलब होता है ग्रुप के रूप में चलते थे। और कई ऐसे गिल्ड हमको मिल सकते हैं इनके बारे में। फिर जो साउथ ईस्ट एशिया और चाइना में देखने को मिलते हैं। फिर कुछ कम्युनिटीज़ थी, ठीक है, कुछ ऐसे गुजराती जो लोग traders थे, बनिया, मुस्लिम, बोहरा थे, तो ये लोग जो थे ये स्पेशली जो थे ये व्यापार किया करते थे Red Sea, Persian Gulf, East Africa, South East Asia और चाइना में। वो अब सोल्ड करते थे टेक्सटाइल मतलब कपड़े और स्पाइसेस दूसरे पोर्टलैंड में। आइवरी अफ्रीका से लाते थे, चाइनीज़ ब्लू पॉटरी को ला करके बेचते थे। इस प्रकार से क्या हुआ कि धीरे-धीरे जो है बहुत सारी जगहों से लोग सामान विदेशों से भी आन, मतलब सामान आने लगा। और इंडियन का स्पाइसेस और क्लॉथ जो था वो रेड सी पोर्ट में जब बेचा गया तो उसको इटालियन traders लोग खरीदते थे, खरीदते थे और जिससे धीरे-धीरे वो क्या हुआ कि यूरोपियन मार्केट में पहुँच गया। और इसी के कारण सन 1600 में यूरोपियन ट्रेवलर्स या traders जो थे वो इंडिया आए। फिर क्राफ्ट पर्सन बहुत फेमस थे जो टाउन, टेंपल टाउन हुआ करते थे, जैसे विश्वकर्मा कम्युनिटी बहुत फेमस थी, गोल्ड स्मिथ थे, सुनार लोग थे, ब्रॉन्ज स्मिथ थे, ब्लैक स्मिथ मतलब लोहार जो लोहे का काम करते थे, मेजर और कारपेंटर थे, वीवर्स हुआ करते थे जैसे अभी हम पहले, और बहुत सारे तरह के जो अ, मतलब प्रॉस्परस कम्युनिटीज़ हुआ करती थी।
जो मंदिरों को दान भी देती थी और मंदिरों के लिए क्राफ्ट का काम करती थी, कपड़े बनाती थी, बर्तन बनाती थी। अब हम इन सब चीज़ों की स्टडी जैसे हमने की टेंपल टाउन की, तो अब हम कुछ टेंपल टाउन के एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे हम्पी, मछलीपट्टनम और सूरत जैसे देश मतलब जैसे टाउन्स के बारे में पढ़ेंगे। तो जैसे हम्पी जो है वो कृष्णा तुंगभद्रा बेसिन पर स्थित है हम्पी। वहाँ पर ये विजयनगर एम्पायर में हुआ करता था और इसके जो रुइंस मिले हैं हम्पी में, जो मतलब बहुत अच्छे मंदिर मिले हैं, बहुत अच्छे किले मिले हैं, तो उसमें एक बात देखी गई कि उसमें कोई मोर्टार नहीं लगाया जाता था, मतलब पत्थरों के बीच में किसी प्रकार का सीमेंटिंग एजेंट नहीं हुआ करता था, बल्कि क्या होता था कि एक इंटरलॉकिंग पैटर्न से वो लोग बगैर सीमेंट के ही दीवारें बना दिया करते थे। तो ये वहाँ का हम्पी का जो आर्किटेक्चर है या बिल्डिंग बनाने का तरीका वो बहुत गजब का है। वेल प्लांट वहाँ ऑर्चर्ड मिले हैं, फलों के बागीचे मिले हैं, स्कल्पचर मोटिफ मिले हैं, लोटस मिले हैं, ठीक है ना। और इस तरह से क्या है कि हम्पी जो था वो कमर्शियल कल्चरल एक्टिविटीज़ का केंद्र हुआ करता था और कई मुस्लिम मर्चेंट, चेटीज़ और agent of European trader, Portuguese जो थे वो इसके मार्केट में आया करते थे। फिर क्या हुआ कि विजयनगर एम्पायर जो था उसने मतलब कीन इंटरेस्ट लिया वहाँ पर टैंक और कैनाल बनाने में। वहाँ पर अनंत राज सागर टैंक जो है वो 1.37 किलोमीटर बनाया गया था, ठीक है, मालदेवी रिवर पर। और कृष्णदेव राय जो उस समय के राजा हुआ करते थे, उन्होंने जो है हम्पी को आ, मतलब इरिगेट करवाया वहाँ के फील्ड को। और वहाँ पे जो टेंपल हुआ करते थे हम्पी में, वो सब हब हुआ करते थे कल्चरल एक्टिविटीज़ का। वहाँ देवदासियाँ हुआ करती थी जो भगवान के लिए डांस किया करती थी और महानामी फेस्टिवल वहाँ मनाया जाता था। तो इस तरह से ये हम्पी का देखिए आप जो है वहाँ पर एक स्टोन का चैरियट मिला हुआ है, अभी भी है ये वहाँ पर, और विट्ठल टेंपल में हम्पी में है। हम्पी को जो है वो वो धीरे रुइंस में चला गया, मतलब जब विजयनगर एम्पायर की हार हो गई 1565 में, तो उसके बाद फिर क्या हुआ कि वो रुइन में चला गया। उसी के बाद अगला जो अपन शहर देखेंगे वो सूरत है। सूरत गुजरात में था, वो भी बहुत फेमस, आज भी फेमस है। उसको gateway of trade to West Asia कहा जाता था, उसको गेट ऑफ मक्का कहा जाता था, क्योंकि बहुत सारे जो पिलग्रिम शिप थे वो यहाँ से जाया करते थे मक्का मदीना के लिए, तो उसको गेटवे ऑफ मक्का भी कहा जाता था। और अभी भी कहा जाता है सिटी वाज कॉस्मोपॉलिटन, और कई तरह के लोग यहाँ पर आके रहा करते थे, सभी जातियों के लोग। और यहाँ पर जो है डच और इंग्लिश ने सबसे पहली जो फैक्ट्रीज़ और वेयर हाउस जो बनाए थे वो वहीं से शुरुआत किए थे उन लोगों ने।
और इस तरह से जो है ये एक काफ़ी फ़ेमस जगह हो गई थी सूरत। और टेक्सटाइल जो सूरत का था वो बहुत फ़ेमस था। वहाँ जरी लगा करके गोल्ड लेस बॉर्डर बना करके कपड़े बनाए जाते थे। और आज भी सूरत जो है वो बहुत फ़ेमस है। ठीक है? फिर सूरत का का भी डिक्लाइन हुआ, वहाँ पर भी जो है धीरे धीरे लॉस ऑफ़ मार्केट हुआ, मुग़ल एम्पायर के आ जाने से वहाँ पर चीज़ों का डिक्लाइन हुआ। डिक्लाइन हुआ मतलब धीरे धीरे उसका महत्व तो थोड़ा कम हो गया, क्योंकि फिर दूसरे रास्ते जैसे मुंबई खुल गए थे, जहाँ से लोग मतलब व्यापार करने लगे थे। परंतु आज भी सूरत का अपना महत्व है। ऐसे ही एक जगह हुआ करती थी मछलीपट्टनम मछलीपट्टनम जिसको कहा जाता था। और ये भी जो था सेंटर था इंटेंस एक्टिविटी का। और फिर क्या हुआ कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ पर अपना काम शुरू करी थी और फियर्स कंपटीशन था। बहुत सारे पर्शियन मर्चेंट और गोलकुंडा के नोबल्स के बीच में और यूरोपियन traders के बीच में। तो ये सिटी बहुत पॉपुलर, पॉपुलस हो गई थी और प्रॉस्पेरस हो गई थी। लेकिन फिर क्या हुआ कि जब 1686 और 1687 में मुग़ल एम्परर औरंगज़ेब ने गोलकुंडा को अपने में मिला लिया, जिसके कारण यूरोपियन कंपनी को अल्टरनेटिव ढूंढना पड़ा और ईस्ट इंडिया कंपनी ने फिर एक ऐसी जगह ढूँढने लगी कि जहाँ से क्या हो कि ज़्यादा से ज़्यादा उसको कनेक्शन मिले। तो धीरे धीरे मछलीपट्टनम क्या था कि उसका भी जो महत्व था वो कम होने लगा, क्योंकि जो जिस शासक ने इसके ऊपर अपना अधिकार जमाया था तो धीरे धीरे जो यूरोपियन traders थे उनको परमिशन नहीं मिली तो वो फिर क्या हुआ, दूसरी जगह जाने लगे। तो इस तरह से क्या हुआ, मछलीपट्टनम का भी जो महत्व था वो एटीन सेंचुरी में डिक्लाइन हो गया। फिर यूरोपियन कंट्रीज़ जो थी वो नए जगहों को ढूंढ रही थी यूरोप और वेस्ट एशिया में। इंग्लिश, डच और फ्रेंच भी चाहते थे कि मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ वो formed East India Companies in order to expand their commercial activities in the East, ठीक है ना। तो इस तरह से फिर क्या था, नए नए जगहों की तलाश होने लगी और नए नए जो शहर थे वो भी उभरे। और इसकी इसी समय में क्या हुआ, decline of independence of craft person हुआ, क्योंकि जितने भी यूरोपियन एजेंट थे वो क्या करते थे, क्राफ्ट पर्सन से सीधे सामान को ख़रीद लेते थे और बहुत कम पैसे में वो ख़रीदते थे। और इसी कारण क्या हुआ कि फिर धीरे धीरे नए पिलग्रिम सेंटर और नए जो सेंटर्स के रूप में उभरे, और वो थे बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास, जो आज भी नोबल सिटीज़ हैं। और जो भी क्राफ्ट और कॉमर्स हुआ करते थे, जो मर्चेंट लोग करते थे, उन लोगों को ब्लैक टाउन में शिफ्ट कर दिया गया। ब्लैक टाउन में ये लोग रहते थे जो आर्टिजन होते थे, और वाइट टाउन में जो थे अच्छे लोग रहा करते थे, जो कि मतलब ब्रिटिश हुआ करते थे। तो ब्रिटिश लोग जो थे वो अच्छी जगहों पर रहा करते थे। तो इस तरह से और उनके जो रेसिडेंस थे वो सुपीरियर रेसिडेंस थे। तो इस प्रकार ये चैप्टर हमको ये बताता है कि किस तरह से टाउन और सिटीज़ डेवलप हुए, पुराने समय से लेकर के मिडिल एज से लेकर के अंग्रेज़ों के समय तक के। तो I hope कि आपको लेसन समझ में आया होगा।